नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे एक नए वीडियो में। तो आज है हमारे पास tvs Ronin जो कि 225 सीसी की होती है। हालांकि इसका जो इंजन होता है 225.9 सीसी का होता है। और सामने से आप bike देख सकते हैं जो कि ब्लू कलर में है। ये मिड रेंज वाली bike है, मतलब रोनिन की चाबी हमारे हाथ में है जो कि टी का सिंबल होता है इसमें। और चाबी जो है काफ़ी वज़न है। तो अभी हम चलते हैं इसके चाबी लगाते हैं। उससे पहले हम बता दें कि ये bike जो है मिड रेंज वाली है। इसमें जो base model आता है और एक top model आता है, तो दोनों को बीच की bike ये है जो कि base plus वेरिएंट इसे कहते हैं। अगर आप शोरूम पर bike लेने जाएंगे तो इसको आप कहेंगे base plus वेरिएंट Ronin का हमें दे दीजिए। तो इसका नाम ये है, नाम में अब पूरा हो चुका है। अब हम चलते हैं इसके, हम बात करते हैं लुक्स की। तो लुक्स सामने आप देख सकते हैं, इसमें जो लाइट्स जो है वो फुली डीआरएल मतलब एलईडी डीआरएल है। बाकी लाइट्स में जो कहीं भी हैलोजन का यूज नहीं किया गया है, सब एलईडी लाइट्स का यूज किया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे bike काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर दिखती है, काफ़ी भरतू मतलब लोहा लगता है, जैसे कि एक रॉयल एनफील्ड हंटर के रेंज की bike ये है। तो सामने से आप देखेंगे यहाँ पे जो एलईडी लाइट है जो इसके टी है, ये ऑल डे लाइट है जो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। साथ में इसमें अपर डिपर दोनों लाइट्स दिए गए हैं जो कि हम बाद में आपको लाइट जला के दिखाएंगे। ऊपर आप देखेंगे इसका जो ऊपर कवर है थोड़ा सा ये प्लास्टिक का होता है, बाकी नीचे जो हेडलाइट है ये लोहे का होता है। साइड में इंडिकेटर्स देखेंगे जो है एलईडी मिल जाते हैं इसमें भी, जो कि ऑरेंज कलर के ग्लो होते हैं। बाकी साइड आपको इकतालीस मिलीमीटर का यूएसडी फोर्क मिल जाता है जो कि गोल्डन कलर में मिल जाता है। अगर आप base model लेंगे तो उसमें आपको ब्लैक कलर का मिलेगा और top model में भी आपको गोल्डन कलर का मिलता है। इसमें सबसे ज़्यादा लेंकी बोल्ट्स का यूज किया गया है, तो नॉर्मल बोल्ट्स इसमें नहीं लगे हुए हैं ताकि bike जो है प्रीमियम दिखे। ऊपर में आप नंबर प्लेट, नीचे आप देखेंगे मेटल का मडगार्ड ब्लैक कलर का, साइड में सिल्वर फिनिश दिया गया है। बाकी base model में आपको ये ब्लैक कलर में मिलता है। बात करते हैं अगर हम इसके टायर साइज़ की, तो 110 70 17 का टायर साइज होता है। 17 इंच का इसका एलॉय व्हील होता है और 300 मिलीमीटर का इसका डिस्क प्लेट होता है। सिंगल चैनल एबीएस के साथ आ जाता है। top model में आपको डुअल चैनल एबीएस मिलेगा। बाकी यहाँ पे इसका जो है एक मीटर सेंसर है, एबीएस सेंसर, जो कि जिसकी कीमत आपको 2200 के आसपास मिलेगी। बाकी टायर्स जो है वो TVS टायर्स हैं जो कि ट्यूबलेस टायर्स हैं और एक क्रूजर bike के टायर इसमें यूज हुए हैं। तो bike जो है एक कैफ़े रेसर bike है या फिर आप कहें एक क्रूजर bike है, तो इस तरह के टायर्स इसमें यूज होते हैं। बाकी रिम्स में आप देखेंगे जो एक डायमंड फिनिश दिया गया है, थोड़ा सा मतलब कट करके व्हील्स को आप देख सकते हैं शार्प एजेस हो गए हैं जिसके वजह से। और बाकी रेड टेपिंग हुआ है व्हील्स पर। और इस साइड आप देखेंगे यहाँ पे तो काफ़ी ज़्यादा भरतू मतलब मस्कुलर लगता है इसका व्हील भी, मतलब वैसे वो खुला खुला लगता है।
बाकी यहाँ पे साइड लेफ़्ट साइड देखेंगे आपको कुछ खास देखने को मिलेगा नहीं, क्योंकि bike पूरा ओपन है। तो लेफ़्ट साइड पूरा आपका व्यू हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है bike ये, काफ़ी मतलब काफ़ी बैलेंस्ड bike है ये, एक तरह से आप कह सकते हैं, क्योंकि आप अगर आप बैठेंगे तो इसमें लेफ़्ट राइट कोई भी वज़न ज़्यादा नहीं होता है। उसी के साथ साथ हम ऊपर से आपको दिखाते हैं इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर कुछ ऐसा दिखता है, जिसमें आपको न्यूट्रल का सिंबल और engine check light, indicators, fuel और फ्लैश लाइट। राइट साइड में आप देखेंगे यहाँ पे एबीएस का सिंबल मिल जाता है। उसी के साथ बहुत सारे इसमें सिंबल्स मिलते हैं। यहाँ पे अर्बन मोड और यहाँ पे दो मोड और सेट के बटन दिए हैं, जिससे इंस्ट्रूमेंट में आपको ट्रिप ए ट्रिप बी और स्पीड हाई लिमिट ये सब आप कर सकते हैं, टाइम सेट भी कर सकते हैं इससे आप। बाकी यहाँ पे मोड का बटन दिया गया है, यहाँ पे रेन और अर्बन मोड में स्विच कर सकते हैं आप इसको। और राइट साइड में आप देखेंगे एम्पटी और फुल का मतलब फ्यूल इंडिकेटर दिया गया है, गियर इंडिकेटर भी दिया। डी टी मतलब होता है डिस्टेंस टू एम्पटी, इसका मतलब आपको इतने पेट्रोल में आपकी bike कहाँ तक जाएगी टैंक खाली होने तक। बाकी इसमें टैकोमीटर, ओडोमीटर सब कुछ दिया गया है। यहाँ पे हॉर्न, इंडिकेटर्स, फ्लैश लाइट और पास लाइट दोनों दिया गया है स्विच। मीटर्स आप देखेंगे ये जो है प्लास्टिक का इसमें जो कवर इसका यूज हुआ है, और ये भी जो इसका मतलब स्टैंड है वो भी प्लास्टिक का है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का प्लास्टिक है, मतलब ठोस प्लास्टिक का यूज किया गया है इसमें। तो ऐसे पे आपको लगता होगा कि मार देंगे ये टूट जाएगा, तो ऐसा कुछ ये टूटेगा नहीं। और मिरर्स आप जो है इसको लेफ्ट में पूरा घुमा के सीधा भी कर सकते हैं और इसको ऊपर की तरफ भी कर सकते हैं, तो दोनों तो साइड से आप यूज कर सकते हैं जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। लीवर्स जो है एडजस्टेबल नहीं मिलते, यहाँ पे वाइब्रेशन कंट्रोल भी दिया गया है हैंडल बार में। बाकी राइट साइड में भी ऐसा सिमिलर है, यहाँ पे mode button, engine cut off switch, यहाँ जो है पार्किंग लाइट है या फिर आप कह सकते हैं हजार्ड लाइट जो कि ग्लो करते हैं हमेशा, तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। ये आप फॉग में यूज़ कर सकते हैं, जैसे कोहरे में बहुत ज़्यादा और रात में भी यूज कर सकते हैं। हालांकि इस लाइट का सही यूज तब होता है जब आपकी bike में कोई मतलब ख़राबी हो या फिर bike पंचर हो गई है, तो आप ये लाइट जला के चल सकते हैं, या फिर आपकी bike कहीं खड़ी भी हो तो इसका यूज होता है। आप हमेशा चलते वक्त इसको यूज नहीं कर सकते हैं। बाकी इसका हम टैंक की बात करें तो फोर्टीन लीटर का टैंक इसमें आ जाता है। बाकी bike के ऊपर आप जब बैठेंगे तो ऐसा व्यू आएगा कुछ आपको। टैंक भी जो है काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन दिया गया है, ना कुछ मतलब एक्स्ट्रा फ्लैपिंग वगैरह कुछ नहीं दिया गया है इसमें। पूरा चौदह लीटर का फ्यूल टैंक होता है। बाकी इसका जो हॉर्स का डिज़ाइन है वो थोड़ा अपाचे से थोड़ा बेटर क्वालिटी का है। बाकी यहाँ पे जो है एयर कूल्ड मतलब इंजन आ जाता है, मतलब ऑयल कूल्ड। बाकी इस साइड हमको व्हील्स फिर से दिखा देते हैं, ये काफ़ी बढ़िया चीज़ लगती है मुझे। बाकी यहाँ हॉर्न जो है रेगुलर से बड़े दिए गए हैं, एक ही सिंगल हॉर्न इसमें आपको मिल जाता है। बाकी ये जो है इसका इंजन गार्ड है, प्लास्टिक का होता है, मेट प्लास्टिक।
बाकी और इस साइड आप देखेंगे यहाँ पे एयर इनटेक होता है जो कि सिलेंडर के हेड पे जाके खुलेगा और इंजन को हमेशा ठंडा रखेगा। यूज़ इसका यही होता है, तो कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फ़र्क पड़ता है कुछ। बाकी यहाँ पे आपको लेफ़्ट साइड में आपको मैग्नेट कवर जो है वो प्लास्टिक का दिया गया है। बाकी slipper clutch के साथ ये आ जाता है फाइव गियर शिफ्ट के साथ। यहाँ पे आपको रोनिन का सिंबल मिल जाएगा, थ्री डी लोगो। ये प्लास्टिक का होता है और ये मेटल का होता है जो ब्लू कलर का है। उसके नीचे ये प्लास्टिक, फिर यहाँ पे आपको सिल्वर कलर जो है ये मेटल होता है। ये सिर्फ आपको ऐसे ही दे दिया गया है कुछ bike की लुक्स बढ़ाने के लिए। स्टैंड जो है काफ़ी मजबूत है। बाकी फुटरेस्ट भी, रियर फुटरेस्ट में ऊपर रबड़ मिलता है और नीचे आपको मेटल मिलता है। यहाँ पे जो है सीट ओपन करने के लिए दिया गया है। बाकी यहाँ पे TVS motor company limited, engine number, chassis number, Ronin, colour इसका, पीडीआई इंफॉर्मेशन, बाकी यही सब दिया गया है मैन्युफैक्चरिंग डेट इंक्लूड करके। यहाँ पे आपको सारी गार्ड और ये होता है इसका चैन कवर जो पूरा मतलब फुली कवर्ड चैन कवर है इसका। यहाँ पे आप खोल के इसको ऑयल दे सकते हैं या फिर चैन स्प्रे यूज कर सकते हैं, चैन क्लीनिंग पर्पज के लिए होता है ये। और यहाँ पे जो है लॉक जो है इस पर कवर चढ़ा हुआ है, तो इसको हम निकालेंगे तो यहाँ पे जो है मतलब फिनिश एक सिल्वर टाइप फिनिश मिलेगा इस पर। बाकी रियर व्हील्स पे देखेंगे आपको फुली मतलब एकदम पैक्ड लगते हैं। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे रियर में भी जो एलईडी लाइट्स हैं, TVS का लोगो मिल जाता है थ्री डी में। बाकी रियर लाइट जो है वो भी एलईडी होता है। ऊपर में आपको सीट ग्रैबरिंग, नीचे एलईडी मतलब नंबर प्लेट वाली लाइट मिल जाती है, एलईडी वो भी होती है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर मिल जाता है, नंबर प्लेट लगाने का स्टैंड। साइड साइड में आपको रिफ्लेक्टर दिए गए हैं यहाँ पे। उसी के साथ साथ अगर हम राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा मफलर या फिर आप कहेंगे मफलर गार्ड, दोनों साइलेंसर पे मिल जाता है जो कि सिल्वर प्लेटेड होता है या फिर स्टेनलेस स्टील इसको कहते हैं, सिल्वर प्लेटेड नहीं कहते हैं। यहाँ पे आपको टायर साइज़ की बात करें, ये होता है 130 70 17 का टायर साइज होता है, 17 इंच का ये भी अलॉय व्हील होता है और ट्यूबलेस टायर्स इसमें यूज हुए हैं, TVS के टायर्स यूज होते हैं इसमें। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको चैन देख सकते हैं, ये राइट साइड से आपको दिख रहा होगा चैन घूमते हुए। तो यहाँ पे आप इस साइड से जो है इसको चैन क्लीन करने के साइड से कोशिश मत करिएगा, आपको वहाँ जो सामने दिए गए वहीं से आप यूज कर सकते हैं। बाकी यहाँ टायर साइज आपका लिखा हुआ है और कुछ इसमें खास डिफरेंस नहीं है। उसके अलावा इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस मिल जाता है, डुअल चैनल एबीएस इसमें ऑप्शन आता है, लेकिन टॉप मॉडल में आपको मिलेगा डुअल चैनल एबीएस। तो डुअल चैनल एबीएस लेने के लिए आपको अतिरिक्त यूज मतलब पंद्रह हज़ार और लगाने पड़ेंगे आपको डुअल चैनल एबीएस के लिए। बाकी यहाँ पर साइलेंसर देखेंगे काफ़ी बड़ा होल दिया गया है, तो इससे काफ़ी बेसी साउंड प्रोड्यूस करता है ये। और यहाँ आप देखेंगे उस साइड भी सिमिलर जैसा इस साइड है वैसे उस साइड पे है। उसके अलावा सेवन स्टेप मतलब सात स्टेप एडजस्टेबल इसका सॉकर होता है। अगर हम बात करते हैं इंजन के पावर का और टॉर्क की तो ये प्रोड्यूस करता है बीस दशमलव चार पी एस का पावर सात हज़ार सात सौ पचास आर पी एम पे और उन्नीस दशमलव नौ तीन न्यूटन मीटर का टॉर्क तीन हज़ार सात सौ पचास आर पी एम पे। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे ऑयल खोलने का दिया गया है, तो आप यहाँ ऑयल डाल सकते हैं, मोबिल ऑयल जब सर्विस के टाइम। बाकी यहाँ पे टी वी एस का लोगो मिल जाता है। ये है रियर ब्रेक जो कि यहाँ पे ऑयल फिल करने का यहाँ पे दिया गया है। डिस्क ब्रेक्स आ जाते हैं इसमें 240 मिलीमीटर का इसका पिछला डिस्क प्लेट होता है। बाकी यहाँ पे आपको डबल स्टैंड मिल जाता है, तो इसमें आपको डबल स्टैंड दिया गया है। बाकी और कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएगा क्रैश गार्ड या फिर कहें आप इसको लेग गार्ड। तो राइट साइड से bike का कुछ ऐसा लुक होता है। तो एक लाख नब्बे हज़ार में bike जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी bike है ये। उसके अलावा अगर आप रॉयल एनफील्ड हंटर के लिए जाते हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा महंगी पड़ जाती है इसके मुकाबले। और हम बात कर लेते हैं इसके अगर इंजन के, तो इंजन जो है इसका दो सौ पच्चीस दशमलव नौ सी सी चार वाल्व ऑयल कूल्ड इंजन होता है। तो ये रहा इसका इंजन का इन्फॉर्मेशन। बाकी और 40 किलोमीटर इसमें mileage मिल जाता है। सीट खोल के हम आपको दिखा देते हैं। तो सीट खोलने के लिए आपको चाबी लगा के राइट साइड घुमाना है और सीट उठा लेना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो है यहाँ पे एयर इनटेक होता है इसका। यहाँ पे आप कुछ कपड़ा उपड़ा ना रखें और यहाँ पे आपको फर्स्ट एड किट मिल जाता है। सीट में ऊपर की तरफ आपको रेंच इसका कुछ मिल जाएगा, एक पेचकस मिलता है, उसके अलावा एक रेंच मिलता है, उसका साइज मुझे नहीं मालूम। तो इससे कुछ आप खोल तो नहीं सकते हैं, बस ऐसे आपको दे दिया जाता है, किसी काम का तो होता नहीं है। उसके अलावा और यहाँ पे आप चाबी लगा के हम आपको इसका रियर लाइट दिखा देते हैं। अगर हम इस bike की प्राइसिंग की बात करें तो एक लाख नब्बे हज़ार की आ जाती है और टॉप वेरिएंट आपको मिलेगी दो लाख चार हज़ार की और बेस वेरिएंट एक लाख बयासी हज़ार की। तो अभी चलते हैं हम इसका आपको एग्जॉस्ट साउंड सुनाते हैं। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलते हैं हम इसको bike को स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम चलते हैं इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनाते हैं आपको हम। तो ये रहा इसका एग्जॉस्ट साउंड। तो सब कुछ हमने आपको इस bike के बारे में बता दिया। तो कुछ बातें हमने आपको नहीं बताई, जैसे कि इस bike की अगर हम सीट हाइट की बात करें तो सात सौ पंचानवे मिलीमीटर का इसका सीट हाइट होता है, जो कि पाँच फुट पाँच इंच वालों के लिए मतलब कंफर्टेबल है। बाकी चालीस किलोमीटर का इसका mileage होता है और एक सौ इक्यासी मिलीमीटर का इसका ग्राउंड क्लियरेंस होता है। अगर इस bike की वेट की बात करें तो एक सौ उनसठ किलो का होता है और बाकी सब यही रहा इस bike के बारे में। तो आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए गुड बाय।